गुरुवार को कुही में एक युवक ने अपने घर में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। कृषि अधिकारी पर आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप लगाकर परिजनों ने कुही पुलिस थाने का घेराव किया और थाने के सामने शव लेकर तहसील कृषि अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की।
इस दौरान कुछ देर के लिए माहौल तनावपूर्ण हो गया था। मृतक कुही के प्रभाग क्रमांक सात के निवासी पंकज रविंद्र बावनकुले बताया गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार पंकज निजी गाड़ी चलाता था। चार दिन पहले उसकी चौपहिया वाहन की कुही के तहसील कृषि अधिकारी प्रदीप पोट दुखे की कार के साथ टक्कर हो गई थी। मृतक के पिता ने कुही पुलिस थाने में दर्ज शिकायत के अनुसार जब से पंकज की गाड़ी की टक्कर कृषि अधिकारी की गाड़ी के साथ हुई, तब से वह मानसिक तनाव में था। इस घटना के बाद से पंकज की गाड़ी कुही पुलिस चौकी में खड़ी थी। इसके अलावा कृषि अधिकारी पोट दुखे भी उनकी गाड़ी को हुए नुकसान की भरपाई के रूप में चालीस हजार रुपयों की मांग कर रहा था, लेकिन पंकज की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होने और कृषि अधिकारी के तकाजा से परेशान होकर उसने गुरुवार की शाम करीब छह बजे अपने घर में ही फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। मृतक के पिता रविंद्र बावनकुले ने कृषि अधिकारी पर पैसों की मांग करने और मानसिक रूप से परेशान कर आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप लगाया है। उन्होंने कृषि अधिकारी प्रदीप पोटदुखे के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की। कुही से INBCN news के लिए संजय अतकरी की रिपोर्ट।